तभी तो दक्षिणा दिया। और कुछ प्राप्त ना हो तो क्या आप दक्षिणा देते हो, मूल देते हो? मूल जब देते हो जब तुम्हें कोई चीज प्राप्त होती है। जो चीज प्राप्त होती नहीं है उसका क्या मूल दोगे? तब जाने कि आप जितने भी यहां बैठे हैं अपनी जेब में से पैसे निकालो बाहर और सबको बांट दो, ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ। चार दिन बाद कटोरा ना पकड़ लो तो हमसे कहना। आप उसको देते हो जो तुम्हें साथ में दुआ देता है, आशीर्वाद देता है, उसे तुम क्या देते हो? पुरस्कार देते हो, दक्षिणा देते हो, भीख देते हो और उसको शिक्षा देते हो कि भैया तुम अट्टे कट्टे हो, आज ले लो, चलो भोजन कर लेना, कल से आप काम धाम करो तो पांच सौ मिलेंगे, दस के चक्कर में क्यों पड़े हो? देते हो सलाह कि नहीं देते हो? दान देना, भिक्षा देना, भीख देना वहां अच्छा लगता है। जो जिसको आवश्यकता है उसे दो तो वो तुम्हारा आशीर्वाद मिलेगा, और ऐसे ही लुटाओगे तो आशीर्वाद नहीं मिलेगा, तुम्हें लोग बेवकूफ समझेंगे। तो क्या प्रेरणा देना चाहिए? कोई भी भिक्षा मांग रहा है तो उसको कहो ठीक है, मेरी यहां कंपनी है, हमारे यहां जरूरत है, आओ तुम मेरे यहां काम करो, तुम्हें हम पांच हजार रुपये महीना देंगे। आओ आप मेरे यहां काम करो, हम दस हजार रुपये देंगे। भैया ये बताओ, ये सुझाव सही है कि नहीं? वास्तविक कोई लंगड़ा है, लूला है, बहरा है, काना है, चल नहीं सकता, फिर नहीं सकता, उसको खाने को नहीं है, उसे आप जो दोगे मैं गारंटी देता हूं उससे कई गुना तुमको प्राप्त हो जाएगा। जिनका कोई आसरा नहीं है, जिनका परिवार में बच्चों की शादियां होनी है, जो स्थिति खराब है, घर में आगे पीछे कोई नहीं है, एक्सीडेंट में चले गए या किसी दुर्घटना में चले गए, किसी, किसी महामारी में चले गए, ऐसे परिवारों का साथ दोगे, मैं गारंटी देता हूं उसमें आपको वो प्राप्त होगा जो संसार में आप जो दो हाथ से भी नहीं कमा सकते, कृपा से प्राप्त होगा। वहां दान देना अच्छा लगेगा, वहां मदद करना अच्छा लगेगा, फिर चाहे वो किसी प्रकार की मदद हो, चाहे मकान की हो, चाहे बच्चों की शादी की हो, चाहे उसके कपड़े पहनाने खाने तक की हो, रहने झोपड़ी की हो, वहां तुमको सच्चा आशीर्वाद मिलेगा। अरे हट्टे कट्टे लोगों को देने से आशीर्वाद नहीं मिलता, दिमाग में बैठा लेना ये बात। हमारे ब्राह्मण पूजा करते हैं, अनुष्ठान करते हैं, तब वो दक्षिणा लेते हैं। और सच्चा ब्राह्मण कभी आपसे मूल भाव नहीं करता, सच्चा साधु आपसे मूल भाव नहीं करता। वो इतना कर, कहता है कि बेटा तेरा भला हो जाए तो चार को आप सहयोग कर देना, दो चार लोगों को भूखे को भोजन करा देना। सच्चा ब्राह्मण जो होता है ना, वो आपके जीवन की कामना करता है कि तुम्हारा कल्याण हो, तुम्हारा भला हो, तुम सुखी रहोगे तो हम तो आपसे आप सुखी होंगे, जजमान खुशी रहेगा, भक्त खुशी रहेगा, तो मैं स्वतः ही सुखी रहूंगा। ये भाव खत्म होता जा रहा है, हमारे यहां से संस्कृति खत्म होती जा रही है, इसका प्रचार होना चाहिए।
यह प्रचार आवश्यक है कि ब्राह्मण संत योगी अपना धर्म खो देंगे, उस दिन तुम्हारी रक्षा करने वाला कोई नहीं होगा। उस दिन तुम्हारा, तुम्हें, तुम्हारा नाश, तुम्हारा विनाश, तुम्हारा अंधकार खत्म करने वाला कोई नहीं होगा। जिस दिन ब्राह्मण संत और गुरु आपसे हाथ हटा लेंगे, उस दिन आप बेमार्गी हो जाओगे, आपका कोई रक्षा करने वाला नहीं होगा, आपको कोई दिशा देने वाला नहीं होगा, पृथ्वी पर हाहाकार मच जाएगी। इसलिए गुरुओं के, संतों के, योगियों के, गौ के, महापुरुषों की शरण में जरूर रहो और उनसे आज्ञा लेकर के कर्म करो, सदज्ञान लो, सत्संग सुनो। अरे आपको सदगुरु नहीं मिल पा रहा है तो किसी भी सदगुरु को आप मानते हो तो उसकी एक वीडियो बनाओ, प्रतिदिन अपने घर में मोबाइल में पंद्रह मिनट जरूर सुनो, आपका कल्याण होगा। वैसे तो वर्ष में कहीं ना कहीं आसपास अच्छा कोई सत्संग होता है, कोई यज्ञ होता है, उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लो। कोई भी सदगुरु हो, चाहे वो pandokhar sarkar का शिष्य हो, चाहे कोई और। वैसे तो मैं अपने शिष्यों को कह रहा हूं, कोई भी गुरु तुम्हारे आसपास आए, वहां जाके कथा जरूर सुनो, वहां का प्रवचन जरूर सुनो, आशीर्वाद लो और बताओ भी कि मैं pandokhar sarkar का शिष्य हूं। तो मैंने बद्दुआ नहीं देगा, उसकी इतनी हिम्मत नहीं है, तुमसे कहेगा साधुवाद, आशीर्वाद। और उसमें अपने गुरु का आशीर्वाद मानना, तुम्हारा कल्याण होगा, तुम्हारा जीवन बहुत फलित होगा, उत्थान की ओर जाओगे, ये मेरा आशीर्वाद है। लेकिन कपोल कल्पित ढोंग ढप्पाले में नहीं पड़ना है। उसके लिए मैं कहता हूं आंख खोल के जाना, और कोई कहे ये लिखा है तो आंखें खोल के पढ़ना, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और हमने एक विद्या तो दे ही दी है, जब भी संकट होवे, जब भी घर में कलेश होवे, कोई भी अड़ोस पड़ोस में बीमार रहे, आप सच्चे मन से निर्मल बुद्धि से हाथ पैर धो करके, तुम्हें मंत्र नहीं सिखा रहा हूं, तुम्हें लंबे समय इसमें नहीं फंसा रहा हूं, हाथ पैर धो करके थोड़ा जल का मार्जन कर लेना अपने ऊपर, pandokhar sarkar के नाम से जमीन पे हाथ लगाना और जय श्री राम बोल के सिर पे हाथ धर देना, उसकी बाधा में तत्काल राहत होगी। और सलाह दे देना कि जाओ, जब तक तुम pandokhar dham नहीं पहुंचोगे, जब तक तुम्हारे ऊपर कोई भी दुष्ट आत्मा का, प्रेत आत्मा का असर नहीं होगा, जाओ, ये गुरु आशीर्वाद है। अरे इतनी सी विद्या देने के लिए बारह साल, चौदह साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल लगाना पड़े, तो फिर अन्य विद्या के लिए कितनी साल लगाने पड़ेंगे। और कोई कहता है कि मैं आज्ञा चक्र और त्राटक दे दूंगा, तो उनसे कहो कि महाराज तुम्हें तुम्हें आता है? वो कहे हाँ मुझे आता है। तो महाराज जी हमारे जेब में एक चीज रखी, बताओ क्या रखी है, सीधा तुम बोल दो, हम निकाल के दिखाई देते हैं। दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। त्राटक तो वो चीज है कि उस कमरे में क्या रखा है, पृथ्वी के कोने पे क्या हो रहा है, वो त्राटक बताने की दम रखता है। इसके बस आचार महापुरुष होना चाहिए। और ये विद्या, ये त्राटक, ये चक्र इस संसार में स्थापित है, इस मृतलोक, इस पृथ्वी पर, भूलोक में ये शक्तियां विराजमान है। इसके साधक भी हैं, इसके संत भी हैं। आज इसके नाम से ही तो आज पूज रहे हैं लोग। आपके क्षेत्र में कितने सदगुरु हुए हैं, उनकी कितनी ऐसी कहानियां हैं।
आप किसी ना किसी सदगुरु के ही भक्त हैं, उसी विश्वास से तो कोई संत की शरण में आप आए हो कि हमारे गुरुजी चले गए, चलो कहीं खास pandokhar dham में हमारे गुरुजी के गुरु भाई मिल जाएं या उनके शिष्य मिल जाएं। संसार में गुरु के बगैर गुरु है तो शिष्य जरूर होता है, तभी तो आप लोग यहां बैठे हैं तलाश में सदगुरु के। ये परंपरा आज से नहीं है, सृष्टि बनी तब से गुरु परंपरा शिष्य परंपरा है। तो मैं ये नहीं कहता ये विद्या नहीं है, ये ब्रह्म विद्या नहीं है, ये शक्तियां नहीं है, है हंड्रेड परसेंट है। लोग कहते हैं कि एटी परसेंट, चालीस परसेंट, मतलब फोर्टी परसेंट, मैं कहता हूं मूर्ख हंड्रेड परसेंट है। और जितने परसेंट प्रतिशत देना चाहते हो, मैं कहता हूं ये विद्या है, ये शक्तियां होती हैं, ये मंत्र होते हैं, देवता होते हैं, तीर्थ होते हैं। और जो नहीं मानते तो घर बैठ, तो मैं कोई पीले चावल नहीं दे रहा है। और यदि आप देखना चाहते हो तो pandokhar dham समय लेके आओ, ना देख के जाओ तो मेरे से कहना। मैं इसका विरोध नहीं करता, विरोध करता हूं झूठ और पाखंड और नौटंकी वालों का। मैं विरोध करता हूं उनका जो रिक्त स्थान भर के या तंत्र मंत्र जाल के नाम पर धोखा देते हैं। भैया एक चीज से सावधान रहना। एक वीडियो भेजा किसी ने, बोले महाराज एक ऐसे महाराज जी हैं, हमारी मरी हुई मम्मी से फोन पे बात करा दी। ये विद्या मैंने नहीं देखी आज तक, तैतीस वर्ष मुझे भी हो गई है। लेकिन हां, यदि कोई व्यक्ति प्रेत योनि में भूत योनि में है तो सपन में तो आते हैं, शरीर पे तो आते हैं, लेकिन मोबाइल पे नहीं आते। अरे जो आज से साठ साल पहले मर गए, मोबाइल था ही नहीं, वो कैसे बात करेगा? क्या मोबाइल लेके मरा था? मैं जो कह रहा हूं ठोक के कह रहा हूं, ऐलान करके कह रहा हूं, ये ऐसे लोगों से बचना। वो लोग क्या करते हैं, दुखी पीड़ित व्यक्ति को तोतली भाषा में, बच्चा मर गया तो, तो अम्मा मैं गाड़ी से मर गया, अरे बेटा गाड़ी से मर गया, अब भी होपलेस हो गई अम्मा, समझ रहे? जो बच्चा दूध पीता मर गया वो मोबाइल क्या जाने, और वो बच्चा मोबाइल पे बात कर रहा है। अभी मैंने एक वो वीडियो देखा, मेरे पास है, मैं दिखा सकता हूं स्क्रीन पर। अब वो हमसे सेटिस्फाई, हमसे प्रमाण पत्र चाहते हैं। मैंने उसमें कहा कि लाइव में बात करना, मैं बात करूंगा। ये मुरैना से वीडियो आया है। मैंने कहा श्रीमान ये बच्चा पेट में था और सातवें महीने में पेट में ही मर गया, संग मम्मी मरी होती तो मैं मान लेता कि मोबाइल पे बात करती हूं पति से, ससुराल मायके में मान लेता कि मरते में बेचारी मोबाइल रह गया, उसके पास चला गया संगे। अरे भैया जब संस्कार होता है तो कपड़ा तक उधेड़ लेते, तेरा मोबाइल का खाल में रख के मर गई ऊपर, सात मोबाइल ले गई। तो ऐसे लोग तथाकथित ब्लैक मैजिक, जिसको बोलते हैं ब्लैक मैजिक। कौन सा ब्लैक मैजिक? असली वाला नहीं, ब्लैक उल्टा सुल्टा, ऐसा कागज, सामने कागज, पीछे मोबाइल छुपा, जिसे बोलते हैं काला जादू, हाथ का सफाई। जो कि ब्लैक मैजिक एक तंत्र क्रिया है बंगाल की। इसको शब्द कहना मेरे लिए उचित नहीं है। ये तंत्र है ब्लैक मैजिक, जो विदेश में चलता है। हमारे यहां तंत्र बोला जाता है, प्रेतवादा बोला जाता है, लेकिन विदेश में इसको ब्लैक मैजिक बोला जाता है, काला जादू। लेकिन यहां पर जो हाथ की सफाई इंद्रजाल के तहत बंगाल का नाम लेकर के जादू दिखाते हैं, बोतल निकालना, साड़ियां निकाल देना, पैसा निकाल देना, ये कोई जादू नहीं है, हाथ की सफाई है, नजर का धोखा है। बेवकूफ बनाते नहीं, तुम्हारे दिमाग नहीं पकड़ पाता, तुम्हें हंसाने के लिए आते हैं। ऐसे वो साड़ियां निकालते होते हैं तो घर में एक फैक्ट्री बना लेते हैं। लेकिन मैं इसलिए कराता हूं ऐसा जादू वो pandokhar dham यज्ञ में कि बच्चे लोग प्रखर हों, ये कपोल कल्पित चक्कर में ना पड़े। मुझे 28 साल होने जा रहे हैं pandokhar dham यज्ञ करते करते। प्रति साल में एक ब्लैक मैजिक नाम का जादू जो करके दिखाते हैं ना, कहीं रसगुल्ला निकालते हैं, कहीं ये बर्फी निकालते हैं, कहीं साड़ियां निकालते हैं, कहीं कुछ, कहीं कुछ, कहीं गायब हो जाते हैं। ये सब हाथ की सफाई, लोगों को नजर का धोखा, बातों में गुमराह करना। मैं इसलिए बोल रहा हूं कि एक विद्या होती है और एक हाथ की सफाई होती है। इससे आपको सावधान रहना है, अपने देवी देवताओं को नहीं भूलना है, अपने साधु संतों को नहीं भूलना है, अपने पूर्वजों को नहीं भूलना है, अपने पितरों को नहीं छोड़ना है, किसी के चक्कर में नहीं पड़ना है। जो अपने पूर्वजों को भूल जाते हैं, अपने देवी देवताओं को भूल जाते हैं, अपनी परंपरा भूल जाते हैं, उन्हें संसार में ठोकर खाना पड़ता है। यदि ठोकर से कोई बचाता है तो तुम्हारा है पूर्वज। हमारे राजस्थान के लोग विशेष जानते हैं, हमारे बेटे हैं।